Hello student, this is Pankaj Dhiman, faculty member of SBS Law College, Shri Ganganagar. So uh, we are studying here taxation law, and under the taxation law we have already studied the Income Tax Act 1961. तो इनकम टैक्स एक्ट 1961 को हम यहाँ पे स्टडी कर चुके हैं। मैंने आपको बताया था पहले, as I taught you earlier that taxes is of two type. जो टैक्स जो होता है ये दो तरीके का होता है इंडिया में, direct taxes and indirect taxes. तो डायरेक्ट टैक्सेस के अंडर आपने देखा कि इनकम टैक्स एक्ट 1961 आपने पढ़ा। डायरेक्ट टैक्स के अंडर आपके पास इनकम टैक्स आता है, वेल्थ टैक्स आता है, सर्विस टैक्स आता है, कॉरपोरेशन टैक्स जो है सारे इसमें जो है आ जाते हैं। इनडायरेक्ट टैक्स के अंडर इंडिया में भी बड़े तरीके के टैक्स लगाए जाते थे। जैसे आपके पास यहाँ पे एक्साइज ड्यूटी थी, एक्साइज ड्यूटी के अंडर आपके पास वहाँ पे <clears throat> कस्टम ड्यूटी थी, सर्विस टैक्स था, वैट यहाँ पे था।
देना पड़ता है।
तो इन सभी टैक्सेस को यहाँ पे क्या करने की कोशिश की गई, इंटीग्रेटेड करने की कोशिश की गई और एक नया एक्ट यहाँ पे बनाया गया जिसको जीएसटी जो है यहाँ पे बोला जाता है। देखिए, इंडिया में जो है बड़े सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस थे, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, जिसमें से आपके पास कस्टम ड्यूटी थी, जब आप बाहर से कोई चीज़ें मंगाते हैं तो उसमें इनडायरेक्ट टैक्स लगता है। एक्साइज ड्यूटी आपके पास, सर्विस टैक्स आपके पास, इसके अलावा आपके पास सेल्स टैक्स है, वैट है, ये सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस इंडिया में लगाए थे। इसमें सबसे ज़्यादा जो था वो वैट जो है जहाँ पे लगाया था, जिसमें वैल्यू एडेड टैक्स जिसको जो बोला जाता था। लेकिन इन सभी टैक्सेस को इंटीग्रेट करके अब एक नया जो है जीएसटी यहाँ पे लाया गया, जिसको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स यहाँ पे बोला जाता था। देखिए, स्टिल यहाँ पे इंडिया में अभी कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसमें वैट लगता है। तो इंडिया में जैसे मोदी गवर्नमेंट यहाँ पे आई तो उन्होंने वन नेशन वन टैक्स की थ्रू यहाँ पे रखी, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं है। आपने देख चुक आप देख चुके हैं कि इनकम टैक्स जो है अलग से उन एक पूरा प्रोसीजर है, 1961 का एक्ट है यहाँ पे, उसके अंडर इनकम टैक्स लिया जाता है, वो अलग से चल रहा है, उसके अंडर जितने भी टैक्सेस होते हैं वो सारे वहाँ पे चल रहे हैं। इनडायरेक्ट टैक्सेस को जो है यहाँ पे इंटीग्रेट करने की कोशिश की गई, लेकिन अभी भी यहाँ पे वैट जो है चलता है। तो देखिए, अब आपने यहाँ पे पढ़ना है, आपके पास इनडायरेक्ट टैक्सेस आपको यहाँ पे अब पढ़ने हैं, जिसमें आपके पास अब नया एक्ट आ गया, वैट अब यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, अब आपके पास यहाँ पे जीएसटी है, जिसको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स बोलते हैं। तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के अंडर जो है आपके पास CGST है, जिसको central goods and services tax act 2017 बोलते हैं। आपके पास state goods and services act 2017 है यहाँ पे, और integrated goods and services tax 2017 भी आपके पास यहाँ पे है।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे Central Goods and Services Tax Act 2017 को पढ़ेंगे। आपके सिलेबस में आपको एक Central Goods and Services Tax Act 2017 को पढ़ना है, दूसरा आपको यहाँ पे जो है Integrated Goods and Services Tax, अ, 2017 आपको यहाँ पे पढ़ना है। तो सबसे पहले बात यहाँ पे हम Central Goods and Services Tax 2017 की करेंगे। तो एक बात आपको याद रखनी है यहाँ पे कि ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है। पहली बात, गुड्स एंड सर्विसेज पे लगाया जाता है। इनकम टैक्स के लिए अलग से आप पढ़ चुके हैं, तो कि 1961 का जो इनकम टैक्स आपके, आपके पास है वहाँ पे इनकम पे जो कैसे टैक्स लगता है वो आपने पढ़ लिया है। तो यहाँ पे हम इनडायरेक्ट टैक्सेस और उसके अंदर जो गुड्स और सर्विसेज पे जो टैक्स लगते हैं उनकी बात कर रहे हैं। उसके लिए हमारे पास इंडिया में जो है जीएसटी आ चुका है। जीएसटी में आपके जो सबसे पहला एक्ट जो आपको यहाँ पे पढ़ना है वो है Central Good and Services Tax Act 2017। तो देखिए Central Goods and Services Tax Act 2017 जो है ये, आ, देखो इसका मेन पर्पस क्या था ये आपने देख लिया कि, आ, जो है इंट्रा स्टेट जो सेल होती है, इंट्रा स्टेट सेल्स और परचेजिंग जो होती है उस पर ये टैक्स लगाया जाता है। इंट्रा स्टेट यहाँ पे बोलने का मतलब यहाँ पे ये है कि एक ही स्टेट के अंदर जो गुड की, अ, किसी भी, अ, गुड और सर्विसेज की जहाँ सेलिंग और परचेजिंग होती है तो उस पर जो है सेंट्रल, अ, जीएसटी यहाँ पे लगाया जाता है। सिंपल सा फॉर्मूला है कि अगर इंट्रा स्टेट, अ, सेल हो रही है, एक ही स्टेट के अंडर कोई सेल हो रही है या परचेजिंग हो रही है, तो उस पर जो है आधा जो है सेंट्रल जीएसटी लगेगा और आधा जो है उस पर, अ, अ, आपके पास State Goods and Services Tax Act लगेगा। मान लीजिए किसी भी आइटम पे, जैसे इंश्योरेंस सेक्टर है, इंश्योरेंस अगर आप कराते हैं तो उस पर जो है 18% का टैक्स जो है वहाँ पे लगाया जाता है, जीएसटी वहाँ पे लगाया जाता है, गुड्स एंड सर्विसेज पे लगाया जाता है। तो इसका 9% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट रख लेगी, 9% जो होगा वो स्टेट गवर्नमेंट रख लेगी। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है कि Central Goods and Services Tax Act जो है वो इंट्रा, अ, स्टेट जो है, इंट्रा स्टेट का मतलब यहाँ पे जो कि विद इन स्टेट जो सेल होती है, परचेजिंग होती है, उस पर जो है जो टैक्स लगता है उसको Central Goods and Services Tax 2017 जो है के अंडर इसको रखा जाता है। और टैक्स का तरीका भी मैंने आपको बता दिया कि ये हाफ ऑफ जो है बिटवीन सेंट्रल स्टेट जो है बट जाता है, इसी को हम जो है Central Good and Services Tax 2017 यहाँ पे बोलते हैं। तो आपके पास क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि explain the, uh, various procedure and their powers under the Central Goods and Services Act 2017। तो, uh, CGST, uh, 2017 के अंदर जो है कौन-कौन से वेरियस ऑफिसर्स यहाँ पे हैं, उनकी पावर्स क्या-क्या है, इनको आपने यहाँ पे समझना है। अगर आपको एक्ट को समझ में आपको आ जाता है तो इसके अंडर जो है फिर सारी चीज़ों को समझना आपके लिए आसान हो जाता है। तो कौन-कौन से ऑफिसर जो हैं इस एक्ट के अंडर जो है, अ, हैं और उनकी क्या पास क्या क्या पावर्स हैं, उनको हमने यहाँ पे देखना है। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे है। तो देखिए, the various officers are described under section 3 of the Central Goods and Services Tax 2017, they are follows. तो इस एक्ट के अंडर कौन सा एक्ट आपके पास, Central Goods and <clears throat> जो एंड सर्विस टैक्स 2070 जो आपके पास है, इसके अंडर कौन कौन से ऑफिसर्स हैं जो सेक्शन थ्री में आपको बता रखे हैं। देखिए बिल्कुल सिंपल है, इनको याद रखना। Principal chief commissioner of central tax और principal director general of the central tax. तो चीफ कमिश्नर और डायरेक्टर जनरल, ये आपको याद रखना है। तो principal chief commissioner of central tax और principal director general of the central tax, ये हाईएस्ट बॉडी होगी, सब हाईएस्ट ऑफिसर जो है रैंक में होगा इस CGST के अंडर। दूसरा, अब प्रिंसिपल नहीं आएगा, chief commissioner of central tax आ जाएगा और director general of the central tax आ जाएगा। उसके अलावा आप देखिए principal commissioner of central tax और प्रिंसिपल एडिशनल डायरेक्टर, तो यहाँ पे प्रिंसिपल नहीं होगा, ये आपको ध्यान में रखना, थोड़ा सा गलत यहाँ पे हो गया, यहाँ पे होगा आपके पास एडिशनल कमिश्नर, ठीक है जी, additional commissioner of central tax और principal additional director of the director general of the central tax. इसके अलावा commissioner of the central tax और additional director of the central tax, ये आपके पास हो गया। Joint commissioner of central tax और joint director of the central tax, deputy commissioner of central tax और deputy director of the central tax, assistant commissioner of central tax और assistant director of the central tax. और इसके अलावा कोई भी अपॉइंटमेंट जिसको जो है गवर्नमेंट टाइम टू टाइम यहाँ पे कर सकती है। तो आप इस तरीके से बड़े सिंपली तरीके से जो है इन सभी ऑफिसर को याद रख सकते हैं। यहाँ पे principal chief commissioner of central tax है और principal director general of the central tax है। चीफ कमिश्नर है, director general of central tax है, इसके अलावा additional commissioner of central tax है, तो additional director general of central tax है, कमिश्नर ऑफ सेंट्रल टैक्स है और साथ में आपके यहाँ पे कमिश director general of income tax है, joint commissioner of central tax है, सॉरी इनकम टैक्स नहीं सेंट्रल टैक्स, और joint director of central tax है। इस तरीके से deputy commissioner of central tax है, deputy director of central tax है, assistant commissioner of central tax है, assistant director of central tax है। इस तरीके से आप इनको याद कर सकते हैं। अब आपके पास यहाँ पे आता है कि इनकी अपॉइंटमेंट कौन करेगा, तो इनकी अपॉइंटमेंट यहाँ पे देख लीजिए। These officer will be appointed by the central government board by issuing notification in the official gazette. तो देखिए CGST के under central goods and services tax के अंडर एक बोर्ड को अपॉइंट किया गया है, ठीक है जी, आपको बोर्ड याद रखना है यहाँ पे। और बोर्ड जो है उस जिसको हम सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोल सकते हैं, वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू जो है इन ऑफिसर की अपॉइंटमेंट यहाँ पे करेगा। These officer will be informed before appointment, in officer को इनकी अपॉइंटमेंट से पहले इन्फॉर्म यहाँ पे कर दिया जाएगा। The board may appoint officer below the rank of assistant commissioner of central tax. तो assistant commissioner of central tax, assistant यहाँ पे देख लीजिए, ये जितने भी यहाँ तक हैं assistant commissioner of central tax या फिर assistant director of central tax तक के जितने भी ऑफिसर हैं, इनकी अपॉइंटमेंट कौन करेगा, बोर्ड करेगा। बाकी जितनी भी अपॉइंटमेंट होगी वो जो है ये ऑफिसर रैंक जो है ये भी यहाँ पे कर सकता है। तो यहाँ पे अपॉइंटमेंट क्लियर है कि जो बोर्ड होगा इस एक्ट के अंडर जो एक बोर्ड बनाया गया है जिसको हम सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोल सकते हैं, वो जो है इन सभी ऑफिसर की अपॉइंटमेंट यहाँ पे करेगा। अब इनकी पावर्स क्या है, तो पावर्स यहाँ पे देख लेते हैं। तो अ, एस जी एस टी के अंडर, सॉरी, CGST के under central goods and services tax 2017 के अंडर जो है इनकी सेक्शन 5 के अंडर जो है इनकी पावर्स जो बता रखे हैं। देखिए पहली पावर यहाँ पे देखिए, subject to the such conditions and limitation as the board may impose, an officer of central tax may exercise the uh, exercise the power and discharge the duty confirmed or imposed on him under this. इस एक्ट के अंडर बोर्ड जो भी उनको पावर्स देगा वो सारी पावर वो यूज़ करेगा। सिंपल सी बात यहाँ पे लिखी हुई है। An officer of central tax may exercise the power and discharge the duties confirmed or imposed under this act or any other officer. तो यहाँ पे फिर वही बात लिखी है कि जो इस एक्ट के अंडर जो भी ऑफिसर होंगे वो उन सभी पावर्स को एक्सरसाइज करेगा, उन पावर्स को डिस्चार्ज करेगा, उन ड्यूटीज़ को डिस्चार्ज करेगा जो कि इस एक्ट के अंडर उनको दे रखी हैं, या फिर इसके अलावा कोई भी ऑफिसर ने जो उनको पावर, जो सबऑर्डिनेट पावर जो है ऑफिसर ने, जितने भी ऑफिसर ऊपर आपने पढ़े, अगर उसने अपने सबऑर्डिनेट को कुछ पावर्स दे रखी हैं तो वो उन ऑफिसर, उन पावर्स को वो यूज़ करेगा। The commissioner may, subject to such condition and limitation as may be specified in behalf of, may delegate his power to any other officer who is a subordinate. बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जितने भी कमिश्नर या डायरेक्टर जनरल हैं उनके नीचे रैंक के वाले जितने भी ऑफिसर वहाँ पे है उनको वो अपनी कोई भी पावर को डेलीगेट कर सकता है, अपनी किसी भी पावर को उसको दे सकता है। इसके अलावा notwithstanding anything contained in section, an appellate authority shall not exercise the power and discharge the duty confirmed or imposed on other officer central tax. तो यहाँ पे साफ लिखा है कि जो भी अपीलेट अथॉरिटी यहाँ पे होगी वो किसी तरीके की कोई भी पावर जो है इसके अंडर, एक्ट के अंडर जो है यूज़ नहीं करेगी। तो डेलीगेशन वर्ड यहाँ पे यूज़ हुआ तो डेलीगेशन वर्ड को यहाँ पे समझना जरूरी है। Delegation means giving power by one body to another body. तो डेलीगेशन ऑफ पावर क्या होता है, मान लीजिए असिस्टेंट कमिश्नर या फिर एडिशनल कमिश्नर या ज्वाइंट कमिश्नर <clears throat> या फिर चीफ कमिश्नर, ये जितने भी ऑफिसर हैं ये अपने जो उनको पावर बोर्ड ने दी है वो उन पावर्स को किसी सबऑर्डिनेट ऑफिसर को डेलीगेट भी कर सकते हैं, दे भी सकते हैं, ताकि उस, अ, कि, अ, अ, इस एक्ट के अंडर, इस एक्ट का जो पर्पस है उसको आसानी से पूरा जो है किया जा सके। तो पावर की डेलीगेशन वहाँ पे हो सकती है। In the matter of Indira Nehru Gandhi versus Raj Narayan का केस है, it was held by the Supreme Court that the delegation means the right to exercise power embodied in person or body of person to another person or body of person. तो डेलीगेशन ऑफ पावर का मतलब यहाँ पे यही होता है कि एक पर्सन जिसके पास कुछ पावर है वो अपनी वो पावर जो है किसी सेकंड बॉडी ऑफ पर्सन को ट्रांसफ़र कर सकता है, दे सकता है, ताकि एक्चुअल में अच्छी फंक्शनिंग जो है उस एक्ट के अंडर, उस एक्ट के पर्पस को पूरा करने के लिए हो सके। A person or body of person who has been delegated power shall not be able to exercise such ex-, uh, delegated power beyond the limit. Life Insurance Corporation of India versus Retired Life Insurance Corporation Officer Association, A I R two thousand eight S C का केस इसमें साफ बोल दिया गया है कि अगर किसी पर्सन को, किसी सबऑर्डिनेट ऑफिसर को कुछ पावर अगर डेलीगेट की गई हैं तो वो उन पावर्स का यूज़ जो है एक लिमिट में करेगा। ये नहीं है कि उसकी जो पावर दे दी है उनका यूज़ वो अनलिमिटेड वे से करेगा। तो लिमिटेशन जो है वहाँ पे रखी गई है, अदरवाइज इसको अल्ट्रा वायरस एक्ट माना जाएगा। आपने बड़ी बार इसको जो है पढ़ा हुआ है यहाँ पे। अथोराइजेशन ऑफ पर्सन को यहाँ पे पढ़ लेंगे। तो अथोराइज ऑफ पर्सन यहाँ पे क्या है, it is provided under section six that without prejudice to the provision of this act the officer appointed under the state goods and services tax और the union territory goods and services tax are authorised to be the proper officer for the purpose of this act. तो यहाँ पे साफ लिख दिया गया है कि इस एक्ट के अंडर पर्सन कौन कौन से ऑफिसर जो ऑथराइज ऑफिसर्स होंगे। तो यहाँ पे यहाँ साफ लिखा कि जो state goods and services tax के एक्ट के अंडर या union territory goods and services tax के अंडर जो, प्रोफेसर ऑफ, जो प्रॉपर ऑफिसर की अपॉइंटमेंट की गई है उनको ही यहाँ पे क्या माना जाएगा, ऑथराइज्ड ऑफिसर यहाँ पे माना जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपके पास है कि central goods and services tax 2017 के अंडर जो है कौन कौन से टैक्स किस तरीके से लगाया जाता है और कलेक्शन ऑफ टैक्सेस कैसे की जाती है, और सबसे बड़ी बात ऐसे कौन कौन सी आइटम्स हैं जिन पे exemption जो है यहाँ पे लगाई गई हैं जो कि जीएसटी के दायरे में अभी नहीं आते हैं, या फिर ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिन पे अभी भी जीएसटी यहाँ पे नहीं लगता है। तो टैक्स कैसे लगाया जाता है, कैसे टैक्स को levy किया जाता है, कलेक्शन ऑफ टैक्सेस कैसे होती है, या फिर कौन-कौन सी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर जो है जिसमें जो किसी भी आइटम को जो है जीएसटी की exemption में रख सकता है, उनको यहाँ पे हम डिस्कस जो है करेंगे। तो देखिए, the provision have been made under section 9 for the levy and collection of the taxes under the central goods and services tax 2017। तो टैक्स किस तरीके से लगाया जाएगा, टैक्स की कलेक्शन किस तरीके से होगी, इसके बारे में प्रोविज़न जो है सेक्शन 9 के अंडर जो है कर रखे हैं central goods and services tax के, के अंदर। देखिए, There shall be levied a tax called the Central Goods and Services Tax on all intra-state supplies of goods or services, और बहुत, बहुत यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात जो है पहले ही कर दी गई है। तो देखिए <clears throat> सेक्शन 9 में साफ लिखा हुआ है कि जो भी टैक्स जो है इंट्रा स्टेट सप्लाई और गुड्स और सर्विसेज पे लगेगा। देखिए जो भी intra state supply of good और सर्विसेज होगा उस पे जो टैक्स लगेगा उसको हम central goods and services tax जो है बोलेंगे। यहाँ पे साफ बोला हुआ है इंट्रा स्टेट, बहुत इंपॉर्टेंट बात, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया central goods and services tax act 2017 जो है वो intra state supplies of goods and services पे या फिर बोथ पे लगता है। तो intra state supplies of goods और सर्विसेज अगर होता है और वहाँ पे जो टैक्स लगता है उसको हम क्या बोलेंगे, central goods and services tax जो है वहाँ पे बोलेंगे। एक्सेप्ट, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्ट कर दिया है on the supply of alcoholic liquor for the human consumption on the value determined लेकिन यहाँ पे ये साफ लिख दिया गया है कि जो शराब पे होगा वहाँ पे जो है इंट्रास्टेट सप्लाई ऑफ गुड और सर्विसेज में अगर शराब की बिक्री वहाँ पे हो रही है तो उस पर जो है जीएसटी नहीं लगेगा, जीएसटी वहाँ पे नहीं लगेगा, क्योंकि अभी भी उस पर जो है वैट ही वहाँ पे लगता है। इस चीज़ को आगे आप समझ लेंगे। On the value determined under section 15 and such rate not exceeding the 20%। और साथ में ये भी बता दिया गया कि जो भी जहाँ पे जीएसटी, सेंट्रल जीएसटी की जो रेट होगी वो 20% से ऊपर नहीं होगी, जो कि सेक्शन 15 में बता रखी है। As may be notified the government on the recommendation of the council and collected in such manner as may be prescribed shall be paid by the taxable person. तो यहाँ पे साथ में ये भी बता दिया गया है कि 20% की जो रेट होगी वो गवर्नमेंट जो है टाइम टू टाइम काउंसिल, जो जीएसटी की जो काउंसिल है उसकी रिकमेंडेशन जो है डिसाइड करेगी। वो ज़्यादा भी हो सकती है, वो कम भी हो सकती है, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग वो सेक्शन 15 में जो है 20% है। और ये पे कौन करेगा? टैक्सेबल पर्सन पे करेगा, मीन्स वो जो है पर्सन जो है वो जीएसटी के दायरे में भी आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको धीरे धीरे यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। Thus the tax levied and collected under section 9 is named Central Goods and Services Tax. तो सेक्शन 9 के अंडर जो टैक्स लगाया जा रहा है, किस एक्ट के अंडर? Central Goods and Service Tax Act 2017 का जो सेक्शन 9 है उसके अंडर जो टैक्स लगाया जा रहा है उसी को हम क्या बोल रहे हैं? Central goods and services tax जो है बोल रहे हैं। लेकिन इसमें एक दो चीज़ें जो है यहाँ पे बता दी गई हैं कि अल्कोहल लिक्वर जो होगा, शराब जो होगी, वो जो है इंटरस्टेट अगर सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज में अगर शराब की कंजम्पशन, शराब की सप्लाई वहाँ पे हो रही है तो उस पर जी एस सेंट्रल जीएसटी नहीं लगेगा। दूसरी बात यहाँ पे ये बता दी गई है कि <clears throat> जो भी central good and services tax होगा वो जो है 20% से ऊपर नहीं होगा। तीसरा, टाइम टू टाइम जो है इसकी रेट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, लेकिन क्योंकि अब रेट जो है उस टाइम पे जब जीएसटी एक्ट बना था तो 20% से ऊपर नहीं थी, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो कभी भी इस रेट को बढ़ा सकती है। जैसे अभी आपके पास 28% की जीएसटी रेट भी है जिसमें लग्जरियस कार वगैरह जो आ जाती है, और it shall be paid by the taxable person. और ये कौन पे करेगा? टैक्सेबल पर्सन, जिसका टैक्स बनता है, जो कि जीएसटी के दायरे में आता है, वो जो है इसको पे यहाँ पे करेगा। तो ये यहाँ पे बता दिया कि टैक्स कितना लगेगा, किस रेट पे लगेगा और कौन सी चीज़ें इसमें इंक्लूड नहीं होती है। तो देखिए, it is provided under section sub section 2 the central tax on the supply of, तो यहाँ पे साफ बता दिया गया है कि इन चीज़ों की सप्लाई पे जो है सेंट्रल टैक्स नहीं लगेगा। Petroleum crude, high speed diesel, motor spirit और नेचुरल गैस और एविएशन टर्बाइन फ्यूल, जो जहाज़ में जो तेल यूज़ होता है, नेचुरल गैस जो होगी, हाई स्पीड डीजल जो हो गया, पेट्रोलियम क्रूड जो होता है, इन पे shall be levied with effect from such rate as may be notified by the government on the recommendation of the council. इन चीज़ों पे अभी तक जो है टैक्स यहाँ पे सेक्शन 9 के अंडर नहीं लग रहा है और इन पे भविष्य में कभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन करके जो है इन पे जीएसटी के दायरे में इनको ला सकती है। ये साफ क्लियर जो कर दिया। तो सेक्शन 9 के दायरे में अभी ये ती-, ये चीज़ें नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट कभी भी नोटिफिकेशन करके इनको जीएसटी के दायरे में ला सकती है। आपने देखा होगा कि हर बार ये डिमांड उठती है जब काउंसिल की मीटिंग होती है, जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग होती है, कि पेट्रोल और डीजल को भी जो है, अ, जीएसटी के दायरे में लाया जाए, क्योंकि उसमें फिर उस रेट के अकॉर्डिंग वहाँ पे टैक्स लिया जाएगा। तो मान लीजिए 28% की भी अगर वहाँ पे रेट होगी तब भी जो है तेल यहाँ पे आराम से 20-25 रुपये सस्ता जो है हो सकता है, जो कि फिलहाल जो उस पर वैट जो लगाया रहा है वो वैट के अंडर जो है वो तेल सस्ता इतना नहीं हो पा रहा है, क्योंकि वैट के अंडर हर एक स्टेट जो है अपनी रेट अलग-अलग पेट्रोल और डीजल पे लगाती है, जिसके वजह से किसी एक स्टेट में, स्टेट में तेल महंगा और किसी, किसी दूसरी स्टेट में तेल सस्ता भी वहाँ पे हो सकता है। तो ये चीज़ें जो हैं अभी तक इसके बाहर हैं। तो यहाँ तक आपने पढ़ना है, बाकी इसको आपने नहीं पढ़ना है यहाँ पे। अब आपको देखना है power of grant exemption of the taxes. तो तीसरी बात आपने यहाँ पे देखनी है। पहली बात तो आपने देख ली कि टैक्स लेवी कैसे होता है। हाँ, कलेक्शन के बारे में यहाँ पे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इंट्रा स्टेट जो गुड्स की सेल और परचेज होती है, सर्विस की सेल और परचेज होती है, उसमें 50% जो है यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और 50% जिस स्टेट में ये टैक्स लगाया जा रहा है वो 50% यहाँ पे रख लेती है। यहाँ पे सीधा फॉर्मूला है, आ, किस तरीके से जो है टैक्स का जो है डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे किया जाता है। अच्छा, यहाँ पे power to grant exemption from the tax. इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो कभी भी किसी भी आइटम को जिस पे जीएसटी, अ, अ, जो है central goods and service tax लग सकता है, उस आइटम को टैक्स exemption भी वहाँ पे दे सकती है। तो उसके प्रोविज़न यहाँ पे बताया गया सेक्शन 11 के अंडर। तो देखिए, पहले आपने अभी थोड़ा टाइम पहले देखा था आपने, जैसे दूध था, दही था, आ, या कुछ और डेली रूटीन की चीज़ें थी जिस पे वो टैक्स फ्री थी, उसमें किसी तरीके का टैक्स जो है नहीं लगता था। लेकिन अब उन चीज़ों पे भी जो है 5% इंक्लूड कर दिया गया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट कभी भी चाहे किसी भी आइटम को जो है जीएसटी के दायरे में ला सकती है, किसी भी, किसी भी आइटम को जो है टैक्स फ्री कर सकती है, exemption कर सकती है जीएसटी, और कभी भी जो है उस पर, अ, जीएसटी लगा भी सकती है। तो देखिए, the provision related to the power to grant exemption from the tax have been provided in section 11 of the according to this. देखिए, where the government is satisfied that it is necessary in the public interest to do, uh, to it may on the recommendation of the council may notification exempt the generally either absolutely or subject to the such condition as may be specified there in goods services or both or any specified description from the whole or any part of the tax. Uh, Leviable thereon effect from such date as may be specified in the such notification. तो यहाँ पे यहाँ पे साफ बता दिया गया है कि सेक्शन 11 के अकॉर्डिंग जहाँ पे गवर्नमेंट इस सेट बात से सेटिस्फाई हो जाते हैं कि पब्लिक इंटरेस्ट में ज़रूरी है और काउंसिल की रिकमेंडेशन पे ज़रूरी है कि किसी चीज़ पे जो है टैक्स या तो एब्सोल्युटली कम कर दिया जाए या कुछ रेट उसकी कम कर दी जाए, तो ऐसा गवर्नमेंट जो है कर सकती है। ठीक है जी, साहब यहाँ पे बताया हुआ है। Thus the two main things are required for the tax exemption. अगर किसी भी चीज़ पे टैक्स exemption या central goods and services tax जो है एग्जम्प्ट करना है तो उसके लिए दो चीज़ें ज़रूरी होना है, ज़रूरी है सेक्शन 11 के अकॉर्डिंग। वो है एक तो पब्लिक इंटरेस्ट होना चाहिए लोगों के हित में, दूसरा रिकमेंडेशन ऑफ द काउंसिल, और काउंसिल की रिकमेंडेशन यहाँ पे होना ज़रूरी है क्योंकि हर साल जब काउंसिल की जो है मीटिंग होती है उसमें जो है ये डिसाइड किया जाता है कि कौन-कौन सी आइटम पे जो है टैक्स लगाया जाएगा, कौन-कौन सी, अ, आइटम पे जो टैक्स जो है रेट इंक्रीज़ की जाएगी, किस, अ, रेट में उसको रखा जाएगा और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन पे जो है टैक्स जो है एग्जाम्प्ट कर दिया जाएगा। ये सारा काउंसिल ही डिसीजन लेता है। तो ये दो चीज़ें होना ज़रूरी है किसी भी आइटम को टैक्स फ्री करने के लिए। Such exemption can be given on specified good and services, और ये जो exemption है वो किसी भी स्पेसिफाइड गुड पे या सर्विसेज पे दी जा सकती है या बोथ पे दी जा सकती है। स्पेसिफाइड डेट से स्टार्ट हो जाएगी, होली और पार्ट उसको टोटली एग्जाम्प्ट कर दिया जाएगा या उसका कुछ पार्ट या 50 थोड़ा परसेंट जो है उसका एग्जाम्प्ट वहाँ पे कर दिया जाएगा। It is considered necessary to have trust and government for this. इसके लिए ज़रूरी है कि गवर्नमेंट का ट्रस्ट जो है उस पर हो। The government may in the exceptional circumstances waive the payment of tax on any good. इसके अलावा गवर्नमेंट चाहे तो किसी भी, अ, जो है किसी भी सर्कमस्टांसेस में किसी भी गुड पे जो है टैक्स पेमेंट ऑफ टैक्स जो है टोटल जो है वेव कर सकती है, अ, उसको जो है ख़त्म कर सकती है किसी भी गुड और सर्विसेज पे, लेकिन काउंसिल की रिकमेंडेशन वहाँ पे ज़रूरी है। तो ये तीन चीज़ें आपने यहाँ पे पढ़ी कि levy of taxes कैसे होता है G S, सेंट्रल GST के अंडर, किस रेट पे जो है टैक्स वहाँ पे लगाया जाता है ये भी आपने देखा, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो जीएसटी के दायरे में नहीं आती हैं और साथ में कौन-कौन सी चीज़ों पे जो है GST, central government, central goods and tax goods and services tax के अंडर जो है exemption भी जो है दी जा सकती है। ये चीज़ें आपने यहाँ पे पढ़ी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे है, central goods and services tax के अंडर जो है registration के प्रोविज़न जो है उनके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, central goods and services tax 2017 के अंडर जो है टैक्सेबल पर्सन को यहाँ पे जो है अपना registration करवाना ज़रूरी है, जिसके बारे में सेक्शन 22 टू 30 यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए सबसे पहले आपके पास यहाँ पे Person for the <clears throat> person liable for the registration, ऐसे कौन कौन से पर्सन होंगे जिनको central goods and services tax 2017 के अंदर जो है अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है। According to the section 22 every supplier shall be liable to, supplier कौन जो कि गुड्स और सर्विस की यहाँ पे सप्लाई कर रहा है, liable to be registered under this act in the state और union territory other than special category states from the whereas he makes a taxable supply of goods or services both if he aggregate the turnover in the financial year exceeding the 20 lakh rupees। तो सिंपल सी बात यहाँ पे लिखी है कि अगर कोई भी सप्लायर <clears throat> उसको इस एक्ट के अंडर अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है किसी भी स्टेट में या यूनियन टेरिटरी में, लेकिन वो किसी स्पेशल स्टेट कैटेगरी से नहीं होना चाहिए, ये ध्यान में रखने बात आपको। तो कोई भी सप्लायर उसको किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी के अंडर जो है रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है अगर उसकी, अगर उसकी जो एग्रीगेट टर्नओवर है उस फाइनेंशियल ईयर की 20 लाख से ऊपर है, तो अगर वो एक साल के अंडर फाइनेंशियल ईयर में 20 लाख से ज़्यादा की जो है सप्लाई वहाँ पे कर रहा है, 20 लाख से ज़्यादा की सप्लाई अगर वो कर रहा है, लेकिन वो किसी स्पेशल स्टेट कैटेगरी से नहीं होना चाहिए, तो 20 लाख की सप्लाई अगर वो कर रहा है तो उसको वहाँ पे किसी भी स्टेट में या यूनियन टेरिटरी में अपने आप को रजिस्टर्ड करवाना जरूरी है। दूसरा, provided that where the such person makes taxable supplies, uh, uh, of the goods and services of both from any special category states. तो पहले स्पेशल कैटेगरी स्टेट के बिना बाकी जितनी भी सप्लायर हैं अगर उनकी सप्लाई एक साल में 20 लाख से ज़्यादा है तो उनको वहाँ पे रजिस्टर होना ज़रूरी है। लेकिन अगर कोई स्पेशल कैटेगरी स्टेट है, जैसे अरुणाचल प्रदेश है, हिमाचल है, कुछ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, अगर वहाँ पे उसकी सप्लाई जो है 10 लाख से ऊपर होगी तो उसको वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है, ऐसे पर्सन को रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है। Every person who on the day of immediately preceding the appointed day is registered or hold a license under an existing law. अगर इस एक्ट के पास होने से पहले जो एग्जिस्ट, एग्जिस्टिंग लॉ जो चल रहा था उसके अंडर उसके पास कोई लाइसेंस है या वो रजिस्टर्ड हो चुका है तो उसको भी इस एक्ट के अंडर जो है रजिस्टर्ड जो है मान लिया जाएगा। ठीक है जी। Where the business carried on by a taxable person registered on this act is transferred, इस एक्ट के अंडर अगर किसी पर्सन का बिजनेस जो है ट्रांसफर हो जाता है तो जिसको आपने बिजनेस ट्रांसफ़र किया है बाय सक्सेशन होता है या अदरवाइज किसी भी तरीके से अगर उसका बिजनेस ट्रांसफ़र होता है तो उस ट्रांसफरी को जिसको ये बिजनेस ट्रांसफ़र हुआ है उसको इस एक्ट के अंडर जो है अपने आप को रजिस्टर्ड करवाना ज़रूरी है। ये चार पर्सन जो है जिनको रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी है यहाँ पे बताया गया। ऐसे पर्सन जो कि किसी स्पेशल कैटेगरी स्टेट से नहीं आते हैं, 20 लाख की सप्लाई होती है एक साल में गुड्स और सर्विसेज की, तो उसको रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। अगर स्पेशल कैटेगरी स्टेट से आता है तो बीस दस लाख, और अगर किसी एग्जिस्टिंग लॉ में वो पहले से अगर कोई रजिस्ट्रेशन या कोई ऐसा लाइसेंस रखता है तो उसको भी इस एक्ट के अंडर जो है रजिस्टर्ड मान लिया जाएगा। और अगर इस एक्ट के अंडर अगर किसी पर्सन का बिजनेस ट्रांसफ़र होता है ड्यू टू सक्सेशन या फिर वो अपना बिजनेस किसी को ट्रांसफ़र कर देता है बेच देता है तो उस ट्रांसफरी को जिसको वो बिज़नेस बेचा गया है या जिसको सक्सेशन में कोई बिज़नेस मिला है उसको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी होगा। ये तो हो गया कि इन पर्सन को रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करवाना ज़रूरी है। अब आपके पास यहाँ पे है person not liable for the registration, ऐसे कौन कौन से पर्सन होंगे जिनको रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी नहीं है। Any person engage exclusively in the business of supplying goods और सर्विसेज और both that are not liable to be taxed or wholly exempt from the tax under the act or under the integrated goods और services tax के अंडर। तो इस जीएसटी के अंडर चाहे वो central goods and service tax हो या state goods and service tax act हो, अ, हो या फिर integrated goods and service tax के एक्ट हो, अगर ऐसा कोई भी पर्सन जिसको वो अगर वो ऐसा कोई बिजनेस कर रहा है जिसकी सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस पे किसी तरीके का टैक्स जो है लाइबल नहीं किया गया है या फिर उस पर टैक्स एग्जेम्प्ट किया गया है, तो उसको रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। मतलब वो उस काम के उस आइटम की सप्लाई कर रहा है, गुड्स और सर्विस की सप्लाई कर रहा है जिस पे टैक्स जो है CGST के अंडर नहीं लगाया गया है, तो उसको जो है यहाँ पे रजिस्टर्ड होने की जरूरत नहीं है। और एग्रीकल्चरिस्ट और exempt to supply produce out of the cultivation of land, अगर वो एग्रीकल्चरिस्ट है, खेती बाड़ी करता है, तो वहाँ से जो प्रोड्यूस निकलते हैं उन पे भी किसी तरीके का जीएसटी नहीं लगेगा। Central government by the notification official gazette जो है ऐसे पर्सन को एग्जाम्प्ट जो है कर सकती है। तो सीधा सा है यहाँ पे कि ऐसे पर्सन जिन पे ऐसी गुड्स और सर्विसेज जिन पे जीएसटी लगाया ही नहीं गया है तो उनको रजिस्टर्ड होने की जरूरत नहीं है। दूसरा, एग्रीकल्चर को भी वहाँ पे रजिस्टर्ड होने की जरूरत नहीं है। अब रजिस्ट्रेशन का क्राइटेरिया क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन से रजिस्ट्रेशन का तरीका क्या-क्या होगा। As per section 24 the following category, ये सॉरी कौन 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 के पर्सन जो हैं उनको जो है रजिस्ट्रेशन जो है यहाँ पे करवाना होगा इस एक्ट के under. Person making any interstate taxable supply, अगर कोई भी पर्सन जो है इंटरस्टेट, एक तो होता है इंट्रा स्टेट सप्लाई, इंटरस्टेट एक ही स्टेट के अंदर अगर गुड्स एंड सर्विसेज की सप्लाई हो रही है। इंटरस्टेट का मतलब यहाँ पे कि एक स्टेट से दूसरी स्टेट में या एक स्टेट या दूसरी यूनियन टेरिटरी के अंदर जो है अगर, अ, यहाँ पे सप्लाई हो रही है तो उनको रजिस्टर्ड होना जरूरी है। Casual taxable person making taxable supply, मतलब ऐसे पर्सन जो कि कैजुअल सप्लाई वहाँ पे कर रहे हैं, मतलब डेली वो सप्लाई नहीं कर रहा, कभी कभार वो अगर वो सप्लाई करता है एक स्टेट से दूसरी स्टेट में या इंटर स्टेट के अंडर, तो उसको भी रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत यहाँ पे है। Person who are required to pay tax under the reverse charge, reverse charge के अंडर किसी को टैक्स पे करने की जरूरत है तो उसको भी रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत यहाँ पे है। इसके अलावा person who are required to pay tax under sub section, sub section 9 अभी आपने पढ़ा, सेक्शन 9 के अंडर जो है, आ, टैक्स जो है levy करती है CGST के अंडर, तो उनको जो भी यहाँ पे जो पर्सन सेक्शन 9 के दायरे में आते हैं उनको भी यहाँ पे रजिस्टर्ड होने की जरूरत है। नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन, ऐसा पर्सन जो कि नॉन रेजिडेंट है, मतलब इंडिया से बाहर है लेकिन वो और वो नॉन रेजिडेंट है, लेकिन इंडिया में अगर वो कोई सप्लाई करता है तो उसको भी यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत तो पड़ सकती है। Person who are required to deduct tax under section 51, ऐसा कोई पर्सन जिसको टैक्स में डिडक्शन चाहिए सेक्शन 51 के अंडर, उसको भी रजिस्ट्रेशन होना यहाँ पे जरूरी है। Person who make taxable supply goods और सर्विसेज और both on the behalf of other taxable person, ऐसा पर्सन जो कि गुड्स की सप्लाई या सर्विस की सप्लाई करता है किसी अदर टैक्सेबल पर्सन के बिहाफ पे, तो उसको भी या फिर कोई एजेंट उसको भी यहाँ पे रजिस्टर्ड होना जरूरी है। इसके अलावा इनपुट सर्विस प्रोवाइडर जो होगा, इनपुट सर्विस प्रोवाइडर जिसके पास जो है जितने भी इनवॉइस होती हैं वो उसकी कलेक्शन करता है और इनपुट जो टैक्स होता है उसकी सर्विसिंग करता है, उसको भी यहाँ पे यहाँ पे अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो उसको रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत यहाँ पे पड़ सकती है। इसके अलावा person who supply goods और सर्विसेज और both other than supplies specified under section 5 और सेक्शन 9, इसके अलावा वो सारे पर्सन जो कि सेक्शन 9 के अंडर जो है जो है मेंशन किए गए हैं, उसके अलावा जितने पर्सन होंगे वो भी जो है रजिस्ट्रेशन कराने के लिए यहाँ पे लाइबल है। एवरी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर होंगे उनको भी जो है रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत है। Every person supplying online information database, जो तो जो ऐसा कोई पर्सन जो है ऑनलाइन इंफॉर्मेशन और डेटाबेस सर्विसेज जो है प्रोवाइड कर रहा है आउटसाइड इंडिया या विद इन इंडिया, उनको भी रजिस्टर्ड होने की जरूरत यहाँ पे पड़ जाती है। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट कभी भी नोटिफिकेशन करके किसी भी पर्सन को और कैटेगरी ऑफ पर्सन को रजिस्ट्रेशन कराने के लिए यहाँ पे बोल सकती है। तो सिंपल आप याद यहाँ पे रख सकते हैं कि कोई भी इंटर स्टेट सप्लाई होती है या कैजुअल सप्लाई ऑफ गुड्स होती है या फिर वहाँ पे जो है कोई नॉन रेजिडेंट यहाँ पे सप्लाई करता है, या फिर किसी तरह की इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर हैं, या किसी तरीके की जो है ऑनलाइन इंफॉर्मेशन डेटाबेस और सर्विसेज की जो है जो है आउटसाइड इंडिया सप्लाई हो रही है, ऐसे सभी पर्सन या कैटेगरी ऑफ पर्सन को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है। अब आपके पास नेक्स्ट पार्ट आ जाता है प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है उसको हम देख लेंगे। सेक्शन 25 के अंडर बता रखे कि रजिस्ट्रेशन को करवाया कैसे जाएगा। सबसे पहले every person who is liable to be registered under section 22 और section 24 shall apply for the registration every such state और union territory in which he is और लाइबल टू लाइबल। तो यहाँ पे ये बताया कि अगर कोई भी पर्सन जो है जो सेक्शन 22 जो ऊपर अभी आपने पढ़े इनके अंडर रजिस्ट्रेशन कराने के लिए लाइबल है, तो वो उस स्टेट और यूनियन टेरिटरी में अपने आप को रजिस्टर्ड कराएगा within thirty day from the date of which he become the liable to the registration. तो 30 दिनों के अंदर वो उस स्टेट या यूनियन टेरिटरी की जो है अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएगा। पहली बात, 30 दिनों के अंदर वो ऐसा करेगा। दूसरा, provided that the casual taxable person or non-resident taxable person shall apply for the registration at least 5 day prior to the commencement of the business. तो ऐसे पर्सन जो कि कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है, कभी कभार जो है सप्लाई कर रहा है लेकिन वो टैक्सेबल पर्सन बन रहा है, या नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन जो है उनको registration करवानी है उस बिजनेस के कमेंसमेंट के पाँच दिन पहले जो है उसको जो है करवा लेनी है। और बाकी कंडीशन में आपने देख लिया कि उनको तीस दिन पहले, तीस दिनों के अंदर जो है अपनी registration जो है करवानी है। लेकिन अगर वो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है या नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन है तो उसको जो है अब उस बिजनेस से जिसकी वो सप्लाई और सर्विसेज दे रहा है उसके होने के पाँच दिन पहले registration जो है करवानी है। A person seeking a registration under this act shall be granted a single registration in a state or union territory. तो अगर कोई भी पर्सन इस एक्ट के अंडर जो है अपने registration कराता है तो उनको सिंगल registration ग्रांट की जाएगी किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी के अंडर। नेक्स्ट आपके पास provided that a person having multiple business vertical in a state, अगर किसी पर्सन का मल्टीपल बिजनेस है किसी स्टेट में यूनियन टेरिटरी में तो उसको सेपरेट registration जो है हर एक बिजनेस के लिए जो उसका वर्टिकल बिजनेस है उसके लिए एक सेपरेट registration उसको प्रोवाइड की जाएगी। A person though not liable to be registered under section twenty, अगर कोई भी पर्सन जो कि लाइबल नहीं है सेक्शन ट्वेंटी टू और सेक्शन ट्वेंटी फोर के अंडर अपने आप को registration कराने के लिए, तो वो वॉलेंटरली तरीके से अपनी registration जो है वो करा सकता है। तो देखिए अगर वो लाइबल नहीं है और ज़रूरी नहीं है सेक्शन ट्वेंटी टू के अंडर उसके registration कराना है, लेकिन फिर भी अगर वो कराना चाहता है तो वॉलेंटरली अपनी registration वहाँ पे कर सकता है। इसके अलावा every person shall have a permanent account number issued under section income tax act के अंडर जिसको जो है पैन नंबर अलॉट हो चुका है उसको यहाँ पे registration कराने के लिए वो एलिजिबल हो जाता है। A certificate of registration shall be issued in such form and with effect from the such date as may be prescribed. इसके अलावा अगर ये सारी कंडीशनें फुल हो जाती हैं, ये प्रोसेस पूरा कर लिया जाता है, तो उसको एक सर्टिफिकेट ऑफ registration वहाँ पे इशू कर दिया जाएगा with effect of such date जिस दिन उसको दिया गया वहाँ पे। अब डीम्ड registration क्या होगा इसको यहाँ पे देख लेते हैं। सेक्शन ट्वेंटी सिक्स के अंडर डीम्ड registration क्या है, तो देखिए यहाँ पे साफ लिखा हुआ है the grant of registration और unique identity number under the state और goods और सर्विसेज टैक्स एक्ट और on the union territory good और services tax shall be deemed to be a grant of registration on और unique identity number and other and under this act subject to the condition that the application of a registration or unique identity number has not been rejected under this act within the time specified in section ten of the section twenty five. तो देखिए यहाँ पे ये बताया हुआ है कि डीम्ड रजिस्ट्रेटर registration किसको मानी जाएगी, तो the grant of registration और unique identity number under the state goods and services tax और union territory goods and service tax shall be deemed to be a grant of registration. तो देखिए अगर, अगर किसी के पास यूनिक आइडेंटिटी नंबर है आ, तो आ, उस कंडीशन में उसको डीम्ड registration जो है मान लिया जाएगा, ये सीधी सी बात है। तो देखिए अगर किसी के पास यूनिक आइडेंटिटी नंबर है या किसकी registration अगर हो चुकी है तो उस कंडीशन में जो है उसको जो है डीम्ड जो है यहाँ पे registration उसकी मान ली जाएगी। ये आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे। तो यहाँ पे इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। दूसरा, अमेंडमेंट ऑफ द registration. तो क्या आपकी एक बार जब registration हो जाती है, आपको यूनिक आइडेंटिटी नंबर आपको असाइन कर दिया जाता है, तो क्या उसके बाद आप उसमें जो है कोई चेंजेस कर सकते हैं? Every registered person and person to whom a unique identity number has been registered, ऐसा कोई पर्सन जिसका registration कर दिया गया है या जिसको जो है यूनिक आइडेंटिटी नंबर जो है असाइन कर दिया गया है, तो shall inform the proper officer. अगर वो उसमें कोई चेंजेस चाहता है तो वो प्रॉपर ऑफिसर को इसकी जो है इंफॉर्मेशन देगा और उसमें जो है at the time of registration और subject thereto in such form and manner, वो अपनी जो है इंफॉर्मेशन इसके बारे में उसको देगा। The pro-, uh, proper officer may on the basis of information furnished under section 1 or as certain by him approve the reject amendment of the registration. तो जो प्रॉपर, प्रॉपर ऑफिसर जो होगा, जो उसको इन्फॉर्मेशन जो है वो फर्निश करेगा वो, uh, रजिस्टर्ड पर्सन, उसकी इंफॉर्मेशन के बेसिस पे वो उस अमेंडमेंट को या तो अप्रूव कर देगा या रिजेक्ट कर देगा या उसमें अमेंडमेंट जो है यहाँ पे करवा देगा। Provided that the approval of the proper officer shall not be required in respect of the amendment in such particular as may be prescribed. तो प्रॉपर ऑफिसर जो होगा उसको अमेंडमेंट के बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन वहाँ पे देना जरूरी है। Provided under the proper officer shall not reject the application for amendment in the registration particular without giving a person an opportunity of being heard. तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे लिखी है कि प्रॉपर ऑफिसर जो है अगर उसकी अमेंडमेंट की एप्लीकेशन को रिजेक्ट वहाँ पे कर देता है तो उसको उसके लिए एक प्रॉपर, अ, उस पर्सन को अपनी बात रखने का मौका वहाँ पे देना होगा। Any rejection और approval of the amendment under the state good और स्टेट टैक्स और union territory goods and services tax act as case may, may be shall be deemed to be a rejection or approval under this act. तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि कोई भी रिजेक्शन और या कोई भी approval of amendment state goods और सर्विस टैक्स एक्ट के अंडर या union, uh, territory goods and service tax के अंडर होता है तो ये मान लिया जाएगा कि वो रिजेक्शन और अप्रूवल जो है इस एक्ट के अंडर की गई है। प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का प्रोविजन यहाँ पे फॉलो करना जरूरी है। मीन्स कि अगर, अ, जो भी registration है उसमें किसी तरीके की अमेंडमेंट या फिर उससे के उसमें किसी तरीके की, अ, जो है, अ, जो है, अ, रिजेक्शन वहाँ पे होती है या उसमें अमेंडमेंट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है या नहीं किया जाता है, ये सब करने से पहले उस पर्सन को, रजिस्टर्ड पर्सन को अपनी बात रखने का मौका वहाँ पे देना जरूरी है। इसी को जो है प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस यहाँ पे बोला गया है। अब आपके पास यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आपका जो registration है, अ, उसको कैसे कैंसिल किया जा सकता है। तो आपकी registration जो है उसको कैंसिल भी किया जा सकता है।
आप Central Goods and Service Tax के अंडर जो है अपने अपने आप को आपने रजिस्टर्ड कराया हुआ है या आप, आपको यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर आपको वहाँ पे मिला हुआ है, तो सेक्शन 29 के अंडर जो है आपकी registration को कैंसिल भी किया जा सकता है। प्रोविज़न क्या है? The proper officer may either on his own motion, तो जो ऑफिसर जो है जिसके पास ये पावर है कि वो किसी भी रजिस्टर्ड पर्सन के जो है registration को कैंसिल कर सकता है, तो वो जो प्रॉपर ऑफिसर है अपने आप से, अपने मोशन से, या उसके पास एप्लीकेशन आई है किसी रजिस्टर्ड पर्सन की या उसके लीगल हायर की, in case of death of such person cancel the registration, तो अपने मोशन से या on the basis of registered person की एप्लीकेशन पे या उसके लीगल हायर की एप्लीकेशन के बेसिस पे registration को कैंसिल भी वहाँ पे कर सकता है। In such manner and within such period as may be, किसी भी तरीके से जो भी टाइम पीरियड जो है इस एक्ट के अंडर बताया उस तरीके से कर सकता है। सर्कमस्टांसेस क्या होंगे यहाँ पे बता रखे हैं। The business has been discontinued, transferred fully for the any reason including death और प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे साफ बता दिया गया है कि cancellation और registration का जो है एक कारण ये हो सकता है, ऐसे सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जब उस पर्सन का बिजनेस जो है वो डिसकंटिन्यूड हो गया है या फिर उसका जो बिजनेस है वो टोटली जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र हो चुका है, या उसने जो अपना बिजनेस है वो किसी और लीगल एंटिटी के साथ अमेलगमेट कर लिया है, एक जॉइंट वेंचर उसने स्टार्ट जो है कर लिया है। दूसरा, there is any change in the constitution of the business, business का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो है उस बिजनेस का, वो पूरी तरह अब कॉन्स्टिट्यूशन ही अब चेंज कर दिया गया, मतलब कोई और बिजनेस जो है उसकी जगह पे स्टार्ट कर दिया है। तो the taxable person other than the person registered under section 3 of the section 25 is no longer liable to be registered under section 22 और सेक्शन 24। तो ऐसा पर्सन जिसको जो है ट्वेंटी फाइव सेक्शन के अंडर जो है रजिस्टर्ड होना था, अब वो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के अंदर जो है अगर लाइबल नहीं रहता है तो उस कंडीशन में भी उसका जो है registration कैंसिल वहाँ पे कर दिया जाएगा। The proper officer may the registration of a person from such date including any retrospective as may may deem fit where. इसके अलावा जो प्रॉपर ऑफिसर जो है इन बेसिस पे भी जो है वो जो है किसी पर्सन का जो registration है उसको कैंसिल कर सकता है। A registered person has contravented in such provision of this act, अगर वो रजिस्टर्ड पर्सन जो है इस एक्ट के प्रोविजन के कॉन्ट्रावेंट करता है या उसके रूल के अगेंस्ट जो है अगर कोई काम करता है तो। दूसरा, a person paying tax under section 10 has not furnished return for the 3 consecutive tax period. इस एक्ट के अंडर सेक्शन 10 के अंडर जो है उसको वहाँ पे रिटर्न फर्निश करने के लिए बोला गया था और लगातार उसने 3 रिटर्न वहाँ पे फाइल नहीं किए हैं। तीसरा, any registered person other than a person specified in clause B has not furnished return for a continuous period of 6 month. इसके अलावा सेक्शन 2 के अंडर ऐसा पर्सन जिसने अभी तक अपना रिटर्न जो है 3 बार तक जो है नहीं पे किया है, तीस छः महीने तक लगातार ऐसा करता रहता है तो उस कंडीशन में भी उसका जो है रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया जा सकता है। Any person who has been voluntarily registered under sub section 3 of section 25 has been not commenced business within 6 months from the date of the registration. अगर ऐसा कोई भी पर्सन जिसने अपना रजिस्ट्रेशन वॉलंटरी किया, अपनी इच्छा से से किया था सेक्शन 25 के अंडर, अब जो है वो छः महीने से उस बिजनेस को कमेंस नहीं कर रहा है, मतलब उस बिजनेस को नहीं कर रहा है। Registration has been obtained by the means of, अगर उस रजिस्टर्ड पर्सन ने जो रजिस्ट्रेशन करवाया है अपने बिजनेस का, वो उसने फ्रॉड से, विलफुल मिस स्टेटमेंट से या सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स के थ्रू करवाया है, मतलब झूठी इन्फॉर्मेशन देके जो है अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो उस कंडीशन में प्रॉपर प्रॉपर ऑफिसर जो होगा वो उसके रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर सकता है। तो कुछ कारण ऐसे हैं जो कि जो है पर्सन के लिए जो है मुश्किल हो जाता है बिज़नेस को कंटिन्यू करना, या फिर उसने अपना बिज़नेस ट्रांसफ़र कर दिया है या किसी के साथ मेल कर लिया है या बिज़नेस का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो चेंज हो गया है, तो उस कंडीशन में प्रॉपर प्रॉपर ऑफिसर जो है on the basis of the on the on the application filed by the registered person या लीगल हायर जो है उस बिजनेस उस रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर सकता है। इसके अलावा प्रॉपर ऑफिसर इन बेसिस पे भी जो है यहाँ पे कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर सकता है। Thank you so much.